पटना लाइट और आईडी बे एक्जिटीव का एक्जाम अभी चल रहा है कांड़ेट एक्जाम देगा बाहरे शुरू चले कांड़ेट से बाते करते हैं कि अभी का पेपर का क्या फेट बाक रहा था है तो इसे फटकी चैनल सब्सक्राइब करें था था इंक इस तो मुझ अच्छा तो मेरा वन थर्टी गया रहा है एक संसे लगें को इसे लेंगी थे जैसे की मतलब त्यूरेटिकल कोश्टन जा देहीं था जिसको पढ़े के मतलब क्योंचन था जिसको पढ़े के मतलब बहुत ज़्यादा समय उसमें वरबाद हो रहा था रिजिनिंग में एसे हां रिजनिंग में भी थे और मैंट में कुछ-कुछ थे कोश्चन इंगलीज में भी सेम टाइब कोश्चन थे अब आपके जीए और कैसा रहा जीके भी ऑल्मोस्ट ठीगी था मतलब बैंकिंग सेक्टर से ज्यादा कोश्चन पूछा हुआ था क्या रहा टोटल 130 एकुरेशी नाइस एकुरेशी तो मतलब ऑल्मुस्ट 100 के आसपास होगा यह नी प्रिक्शन फॉर थे कट आउफ प्रिक्शन फिर्स फिर्स देंट में आपको ओल दॉप थेंक यू ठीक रहा मॉडरेट थे क्या टेंट एक सुद्स एक सुद्स एक सुद्स प्रिश्टन लाइन्स या कुछ चेंज़ेस दिखा इस बार नहीं मेरा तो पहला यह था तो ज्यादा आइडिया नहीं नहीं सब्सक्राइब किसी टॉपिक से थे लाइक कॉंट में और वार्ट डिस्टेंस यहीं सब बोर्ट वगरा का अधिक अर्फमैटिक ही था मस्ट डेटा औरेंटेट या डेटा वह बहुत अधर डेटा नहीं नहीं अबरेट जैसा आता है बैंक में वासी है अल्द बैस थैक्य यह जादा ज्यादा ठीच नहीं जैसा रहा पेपर उसे थोड़ा तफ रहा या पिर जैसा सोजे थे वैसा सब्सक्राइब क्या कारन क्या था कोस्टन का डिफिकल्टी लेबल थी ज्यादा च्छाइब ज्यादा था इस पर बैंकिंग सेक्टर बैंकिंग सेक्टर से बहुत पूरा भरा था लगों कितना क्वेस्टन कि फिद्वाइगा कैसा रहा वेपर थीक है कितने कुर्सन वह पाया है कि प्रिवेस अपरेटिव लिए पर कैसा रहा जयाक टिए क्किजिए का क्या सीन रहा करेंट फेर फटाज जादा जादा है इसमें पहले मतलब रिजनीग आता है फिर आपका रिजनीग आता है और फिर आपका वह जी एकर आता है तो जी यह बस मतलब समझे नॉम्बर दिस अमर काहीं था और बाकी बैंकिंग और कंप्प्पूटर का था और रिजनीग तो काफी असान था उसका पॉजल बस दो पॉजल हमको मतलब यह थोड़ा डिफिकल्ट लागा बागी सारा और यह आपका कंप्पूटर बहुत असान था कंप्पूटर से आपका बीस कोशन था अग्दम नॉर्मल बेसी कोशन के मतलब सौटकट की क्या होता है का पॉपफिश का क्या होते यह सब्तार आपका इंगलीज तो सबसां सब्सक्राइब इंगलीजजब चाहर वागे सारा तम समझझे कि प्रीवल कोशन था और भात बचा क्या मैं था थोड़ा काल्कुलिटीव था टाइम के साब से लिगे हैं कि किने का कॉश्ट के थे वैस यह सब मतलब पूड़ा है था काल्कुलेटीव या फिर बन रहा था असानी सब्सक्राइब कि अगर किसी का कल्कुलेशन फास्ट है तो वह 170-160 कर सकता अराम से मतलब अगर देखा जा तो बीना जीए को छोड़के पेपर बहुत इसी था समझें कि कटव इसका बढ़िया आने वाला है कोई प्रिटिक्शन आइधिंग 120-130 का सब्सक्राइब कि पिछले बार 108 जर्नल का तो इस बार 10-15 नमट तो सब्सक्राइब बढ़ेगा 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 इंग्लिस सब्सक्राइब मतलब पजल मां कहां पर रखता है सब्सक्राइब नौर्मल लगड़ा था कुस्टिन थीक था मॉड्रेट तो हाई था बादबागी मॉड्रेट था लेवल क्या मॉड्रेट होने कार मतलब इकनॉमिक और ज्यादा कुस्टिन है फाइनेसिल इकनॉमी डेटाबेस रिलेटेड ज्यादा अपरियल से लेकर के दिसंबर तक क्वेश्चन था और भी मतलब डिरेक्टली न पुछके सेकेंट था लाइन से कुछा हुआ था या फिर आयमें वर्ल्ड बैंक इसा पर डेटा था इंक्लिडिंग गवर्मेंट का भी था जो रिसेंट करेंट अफेर में था उसका डेटा अब ज्यादा पूछा गया था अब में दीकत होती है रिजनिंग में जैसे बैंकिंग एस पैरेंट को बोला रिजनिंग कैसा था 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 ता इने मैक्समाम 20 बनने वाला था राम से बनने वाला था वह फबिना फर्ट के कुछ मतलब की आपका अटेंट के रहा है आपका अब का वन ट्वेंटी एनी प्रडिक्सन फॉर दा कटा आपके को रिजल्ट आप दोने का अल था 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 इतना हो पाए अब पर भी क्वेसं स्थे या फिर एक्स्पेक्टेर लाइन के क्या थीकिए गया कितना अटेंट कह रहा है वह बता दीगी क्या वह बता थीक थीक्या सब्स्टेंट थीक्वारी थे क्वेस्टन्स ते आपने कितना अटेम्ट किया और सेक्शन वाइस क्या क्वांट एंग्लीज का कि इंग्रीज कर फाइब कि इंग्रीज कि फाइब कोई एक कर लिए अपने सब्सक्राइब कि अपने सब्सक्राइब मिर्ट में टेटा औरिेंटेट या फिर डेटा कम थाउस में क्या का डिस्ट्रिब्यूशन था जिसे की जैसे डियाई से क्रेंस होते हैं और डियाई से क्रेंसे तक अधिक तर्फिट्बाक थे आपडेट इस तरह के अपडेट्स एंड रिव्यूज के लिए अशाथ बाढ़े रहे हैं देखते रिये पटना लाइए